के के आर वर्सस एस आर एच मैच नमबर उननिस चौदह अप्रेल दोजार तेस शाम के साधे साथ बजे कोलकाता का इडन गार्डन्स स्टेडियम अगर आपको ड्रिम 11 या किसी और फेंटासी एप में अच्छा करना है और खूब सारे पैसे भी जीतने हैं तो आपको सबसे पहले पिछ रिपोर्ट के बाड़े में सही से पता होना बहुत जरूरी है इसलिए अगर हम कोलकाता के इडन गार्डन की बात करें तो इस बात को तो हम सभी जानते हैं कि यहाँ एक हाई स्कोरिंग ग्राउंड है यहाँ पर पिछला में आर और और आर सीबी के बीच खेला गया था जिसमें केके आर ने एक तरफा जीत हासिल की थी जहां केके आर पहले बल्ले भाजी करते हुए यहाँ पर 204 रनों का स्कोर खड़ा किया था वहीं आर सीबी सिर्फ 123 रनों पर ही सिमट गई इस पिछ पर दोनों पाडियों में स्पिनर्स का जलवा देखने को मिला था और तेज गंदबाज यहाँ पर एका दुका पावर प वरुन चकरवरती, सुनील नरीन, कर्न शर्मा और शहबाज अहमद को यहाँ पर अच्छे खासे विकेट मिल सकते हैं। केके आर ने 204 रनों को चेज गिया था जिसमें रिंकु सिंग ने आखरी ओवर में पांच छक्के लगा कर तहलका मचा दिया था। इस मैच में भी इसी प्लेंग 11 के खेलने की पूरी संभावना रहने वाली है। की नटराजन। सन राजर्स हैदराबाद भी इसी प्लेंग 11 के साथ अपना पिछला मैच जीत चुकी है जिसमें राहुलत्र पाठी ने शांदार पारी खेला था। SRH के टीम भी इसी विनिंग कॉंबिनेशन को कंटिन्यू करने को देखेगी वैसे हैरी ब्रूक और मयंक अगरवाल का खामोश बल्ला इस टीम के लिए चिंता का विशे बना हुआ है। हम अब अगर आपके लिए फेंटासी प्लेइंग 11 की बात करें तो यहाँ कुछ ऐसी होनी चाहिए। तो आप एडन मरकरम को अपना काप्तान बनाईए वही मयंक मरकंडे और वरुन शकरवर्ती दोनों में से किसी एक को अपना वाइस कैप्टन। वहीं अगर हैदराबाद पहले बैटिंग करेगी तो आप मयंक अगरवाल को अपना काप्तान और राहुल तरपाठी को अपना वाइस कैप्टन बनाईए। केके आर और एस आर एच के बीच होने वाले आज के इस मैच के लिए हमारी ओर से फेंटासी टिप्स यह है कि ये दोनों टीमें अपना पिछला मैच जीत कर आई है और वे इस लए को बरकरार रखने को देख रही है। आप सोच रहे होंगे कि हमने अपनी इस टीम में रिंकू सिंग को क्यों नहीं रखा है। नुकसान हो सकता है। फिर भी कोलकाता अगर चेज करती है तो आप हैरी ब्रूक के जगह पर रिंकू सिंग को अपने फेंटासी टीम में शामिल कर सकते हैं। इस मैच के लिए आप स्पिनर्स पर ज्यादा भरोसा दिखा सकते हैं। वहीं फॉर्म आने तक आंद्रे रसल को इगनोर किया जा सकता है। जो चंजस हमने आपको अभी बताया है वहाँ प्लेइंग 11 अनौन्स होने के बाद टॉस के अनुसार किया जाएगा। जो फाइनल टीम होगी वहाँ हम आपको अपने टेलिग्राम चैनल बेजोर क्रिकेट पढ़ देंगे। तो अब आप अपनी टीम बनाईए और जीत का अनंद लीजिए बेस्ट अफ लक टु यू आल। साथ ही जरूरी सजेशन इंफॉर्मेशन और फाइनल टीम के लिए आप हमारे टेलिग्राम चैनल बेजोर क्रिकेट से भी जुड़िये। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। यह वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए और उनका भी टाइम बचाईए। तीस-तीस मिनट के फेंटासी वीडियो को देखकर अपना टाइम बरबाद मत कीजिए।